शानदार ओहदा, उम्दा काम, एक जबरदस्त रुतबा, एक अनोखी पहचान। आपके पास भी है इन सभी पदों को प्राप्त करने का एक सुनहरा अवसर, जिसमें आपको मिलते हैं सीबीआई, इनकम टैक्स मंत्रालय जैसे बेहद ही शानदार पद।
आप सभी को SSC CGL में 100% सिलेक्शन दिलाने का संकल्प लिए हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए संकल्प बैच, जिसमें आपकी सभी क्लासेस एकदम बेसिक से चल रही हैं। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का संकल्प बैच और दे अपने सपनों को एक नई उड़ान। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करिए SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
हेलो हेलो साथियों, थोड़ा सा आवाज मिस हो गया था। तो एक बार फिर से आप सब लोग का बहुत बहुत स्वागत है भाई। क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है। एक बार फिर से यहां से भाई क्लास करते, यही पहला क्वेश्चन है और आवाज नहीं थी उसके लिए अगेन सॉरी। चलिए शुरुआत करते हैं। लिखा है यूएस इंडिया टैक्स फोरम का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तरुण बजाज है, आकाशदीप है, राजेश तनेजा है या विनय कुमार सिन्हा है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा तरुण बजाज। क्या होगा? तो राइट आंसर होगा Tarun Bajaj. A is the right option.
एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? भाई इसका आयोजन किस देश में किया जा रहा है? फटाफट क्लास करेंगे, 15-20 मिनट के अंदर ये क्लास करेंगे, ठीक है। हाँ जी, रिकॉर्डेड है तो इसलिए आपको, ठीक है, अगर आप कोई क्वेश्चन पूछ रहे हो तो हम जवाब देने में असमर्थ होंगे, परेशान नहीं होना है, कल से आपको लगातार जवाब मिलेंगे। ईरान है, चीन है, किर्गिस्तान है या भारत है, तो कहां पे आयोजन किया जा रहा है? तो बिल्कुल इसका आयोजन जो हो रहा है वो किर्गिस्तान में हो रहा है। कहां हो रहा है? किर्गिस्तान में हो रहा है, ठीक है। ईरान, चीन, किर्गिस्तान, भारत, तो इसका आयोजन जो है वो किर्गिस्तान में हो रहा है। हाल ही में पाकिस्तानी संसद के ऊपरी सदन यानी सीनेट का अध्यक्ष किसे चुना गया है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। नवाज शरीफ है, यूसुफ रजा गिलानी है, इमरान खान है, हिना रब्बानी खान है। किसे चुना गया है पाकिस्तानी संसद के ऊपरी? तो याद रखिएगा यूसुफ रजा गिलानी। किसे चुना गया है भाई? तो यूसुफ रजा गिलानी जो है इन्हें आपका सुना गया, चुना गया है, ठीक है, यूसुफ रजा गिलानी को। तो इसका सही आंसर जो है वो बी है। मिराज शहर को संगीत वाद्य यंत्र बनाने की अपनी कला के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया। अभी हम लोगों ने यानी कि चर्चा में जब देखा संडे की क्लास में, तो जीआई टैग के बारे में हम लोगों ने ध्यान दिया। जीआई टैग में हमने पढ़ा कि यह आपका 10 वर्षों के लिए दिया जाता है, ठीक है, कितने वर्षों के लिए? 10 वर्षों के लिए। अब यहां पर है क्या, तो यहां पे तानपुरा और सितार है ना, इन दोनों को लिए यानी कि एक पूरा एक अलग सा कॉन्सेप्ट हो गया है, इसलिए जो किया गया ये आपको दिया गया। और इसका आंसर जो है वो है महाराष्ट्र। क्या है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में अगर हम बात करें सीएम साहब है ना, तो महाराष्ट्र के जो सीएम है वो वर्तमान में एकनाथ शिंदे हैं। कौन है? एकनाथ शिंदे हैं। और अगर दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो महाराष्ट्र की जो राजधानी है मुंबई, वो भारत की वित्तीय राजधानी भी है। <coughs> वित्तीय कैपिटल, वित्तीय राजधानी। तो भारत की वित्तीय राजधानी भी क्या है? मुंबई है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, हाल ही में सागर कवच एक्सरसाइज का आयोजन कहां किया गया? भाई सागर कवच जो ये अभ्यास है इसका आयोजन कहां पर किया गया?
जी हाँ, तो कहां किया गया आपको बताना है। देखिए ये अगर हम बात करें तो ये भारत है, इधर आपका पड़ता है, कई बार आपको पता है बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी है। और इधर अगर हम बात करें अरेबियन सी यानी कि अरब सागर है। अब यहां पर दो होता है, एक आपका लक्षद्वीप और एक आपका अंडमान निकोबार। तो ये अगर हम बात करें इस तरीके से तो यहां पर आपका लक्षद्वीप है और इस तरफ अगर हम बात करें तो यहां पर आपका अंडमान निकोबार है। अंडमान निकोबार की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर। और अगर हम लक्षद्वीप की बात करेंगे तो लक्षद्वीप की है कवाराती। बिल्कुल ठीक जवाब आपका आ रहा है। और यहां पे अगर देखा जाए तो ये आयोजन किया गया है लक्षद्वीप में, यानी कि B is the right option. B जो है आपका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट है आईपीईएफ, ठीक है, आईपीईएफ द्वारा क्लीन एनर्जी इन्वेस्टर फोरम का आयोजन किस देश में किया जाएगा? आपसे क्वेश्चन क्वेश्चन कह रहा है भाई इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? भारत है, चीन है, सिंगापुर है या मलेशिया है? तो इसका आयोजन कहां किया जाएगा? देखिए भारत है, चीन है, सिंगापुर है, मलेशिया है। तो इसका आयोजन जो होगा वो सिंगापुर में होगा। कहां पे होगा जी? सिंगापुर में होगा। क्लीन एनर्जी इन्वेस्टर, ये क्लीन एनर्जी इन्वेस्टर कह क्या रहा है? क्लीन एनर्जी इन्वेस्टर का मतलब है स्वच्छ जो ऊर्जा के लिए बढ़ते कदम, स्वच्छ ऊर्जा के लिए, ठीक है। तो स्वच्छ ऊर्जा के लिए यानी कि इस फोरम में ये चर्चा की जाएगी कि किस तरीके से भविष्य में हम <coughs> स्वच्छ ऊर्जा के लिए बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां आपके स्क्रीन पर है, पढ़िए भाई। हाल ही में विप्रो ने किसे कंपनी का सीईओ और एमडी नियुक्त किया है? किसे यानी कि सीईओ और एमडी नियुक्त किया है? श्रीनिवास पल्लिया या अजय काला या विजय सिन्हा या दिनेश खुराना, किसे किया गया है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सात, तो याद रखेंगे विप्रो, ठीक है, अजीम हसन प्रेम जी की कंपनी है, श्रीनिवास पल्लिया को ए ऑप्शन है। अगर हम विप्रो की बात करें तो विप्रो जो है ये किस किसकी है? तो विप्रो के अजीम प्रेम जी, अजीम प्रेम जी, याद रखिएगा, ठीक है।
राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग का उद्घाटन किस शहर में किया जाएगा? किस शहर में किया जाएगा? देखिए भाई, रांची की बात करें तो रांची कहाँ पड़ता है? तो रांची है आपका झारखंड। लखनऊ जो है यूपी में, ठीक है, वाराणसी जो है यूपी में, और भोपाल की बात करें तो एमपी में, ठीक है। तो यहाँ पर महिला हॉकी लीग की बात की जा रही है, राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग। तो इसका जो सही जवाब होगा वो आपका होगा ए, यानी कि बिल्कुल ठीक जवाब आप लोग का आ रहा है, A is the right option, ठीक है। राष्ट्रीय हॉकी जो है महिला league, A is the right option है। भारत ने विदेशी सिटवे बंदरगाह को संचालित करने का अधिकार हासिल किया है। आपको बताना है यह किस देश में है सिटवे बंदरगाह, ठीक है, सिटवे बंदरगाह। अगर हम बात करें, ये हमारा भारत हो गया और इस तरीके से यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पर एक बंदरगाह है जिसका नाम सिटवे है। क्या नाम है? सिटवे। और ये है आपका म्यांमार। क्या है? म्यांमार। और यहाँ पे अगर बात करेंगे तो ये आपका श्रीलंका है और श्रीलंका में एक बंदरगाह है जिसका नाम है हम्बनटोटा। याद रखिए हम्बनटोटा। तो भारत ने जो कोलकाता, ये आपका कोलकाता यहाँ से यहाँ पर इस तरीके से ऑपरेट किया जा सकता है और इसका राइट्स जो है हासिल कर लिया है भारत के द्वारा, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी, यानी कि म्यांमार। भारत के पहले private sub metre resolution service launch surveillance satellite को किसने लॉन्च किया है? Agnikul Cosmos, Dhruva space, Tata advance system या फिर आपका स्काई रूट एरोस्पेस, ठीक है। किसके द्वारा आपका लॉन्च किया गया है? सर्विलांस सब मीटर। तो ये आपका किया गया है बिल्कुल सी। देखिए आज खटाखट चल रहा है, ठीक है, हाँ जी, आपको पता ही है क्यों खटाखट चल रहा है, तो C is the right option. हाल ही में किसने लोकपाल के न्यायिक सदस्य के रूप में शपथ ली है? आपको बताना है किसने जो है लोकपाल के रूप में यानी कि शपथ ली है, ये आपको बताना है भाई। बताइए भाई, लोकपाल होता क्या है? तो अगर हम लोकपाल के बारे में चर्चा करें तो लोकपाल जो है वो एक ऐसा अधिकारी होता है जो कि यानी कि जो समस्याएं होती है उनको आप क्या करता है, सुनता है। तो याद रखिएगा लोकपाल का जो मेन काम है वो क्या है, चर्चाओं को सुनना। अगर हम बात करें तो 27 मार्च से यानी कि ये आपका इन्होंने ले लिया था सब पर, ठीक है। लोकपाल इनका जो मुख्य काम है नई दिल्ली में रहेंगी, ठीक है। विधि आयोग के पूर्व अध्यक्ष रही हैं, जो ऋतु राज अवस्थी जी हैं, ये विधि आयोग की पूर्व अध्यक्ष भी रही हैं, विधि आयोग के पूर्व क्या रही हैं, अध्यक्ष भी रही हैं, ठीक है। और लोकपाल, अगर लोकपाल के बारे में अगर हम लोग बात करें, ठीक है, हाँ, लोकपाल को लेके ही आपको पता है कि एक आंदोलन हुआ था जिसको अन्ना जी ने लीड किया था, तो इस क्वेश्चन का जो जवाब हो जाएगा वो सी होगा। अंपायरों के <coughs> अगला क्वेश्चन है, अंपायरों के एलीट पैनल, अंपायरों के एलीट, अंपायरों के आईसीसी एलीट पैनल में शामिल होने वाले बांग्लादेश के पहले अंपायर कौन बने? तो भाई बांग्लादेश के पहले अंपायर कौन बने हैं ये आपसे पूछा गया है। जी हाँ, तो आईसीसी जो होती है ना, जी हाँ आईसीसी, तो आईसीसी में आपसे पूछा गया है ये कौन आपके बने हैं, वो भी कहाँ के हैं, तो बांग्लादेश के, ठीक है। तो याद रखिएगा एलीट क्या, जैसे कि कोई भी मैच होता है क्रिकेट, तो पता है अंपायरिंग भैया बड़ा ही कठिन है, है ना। अंपायर भी पता है आपको क्या करता है, है ना, कि भैया आउट है not out है, दुनिया भर की बात है, तो अंपायर पे बहुत बड़ा बोझ भी होता है। तो अभी जो बांग्लादेश के चुने गए हैं ये अपने आप में बहुत ही खास बात है, ठीक है। और ये पहले अंपायर बन गए, इसलिए क्वेश्चन को पूछा गया है। ये पहले अंपायर बन गए हैं और ये है सरफुद्दौला इब्ने शाहिद, तो ये इनका नाम है, बी आपका है, तो बी आपका आंसर है, ठीक है, B is the right option है। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरहवां क्वेश्चन जरा देखिए भाई, तेरहवां क्वेश्चन पढ़िए। अगर हम बात करें हाल ही में कल्याण चालुक्य राजवंश का 900 साल पुराना कन्नड़ शिलालेख किस राज्य में पाया गया? अगर हम बात करें चालुक्य वंश की, ठीक है, चालुक्य वंश जो ये आपका इस साइड में पड़ता था, तो जब यहां पड़ता था तो चालुक्य वंश की जो कैपिटल रही है वो आपकी रही है वातापी। क्या रही है? वातापी, ठीक है, वातापी थी। और अगर हम बात करें तो ये आपका जो ताम्रलेख, जो शिलालेख पाया गया है ये आपका तेलंगाना, यानी कहां पाया गया है? तेलंगाना के गंगापुरम। गंगापुरम जो है एक प्लेस है, तो गंगापुरम में आपका ये पाया गया, ठीक है। अब आप कहोगे सर ये अभी पाया गया है, देखिए लगातार क्या होता है, उत्खनन होता रहता है। तो जब लगातार उत्खनन होता रहता है तो आने वाले समय में क्या होता है, उन चीजों को आगे किया जाता है, उत्खनित किया जाता है, तो आपका मिलता है, ठीक है। तो याद रखिए चालुक्यवंशी आपने सुना होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है आपके सामने।
आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा टीम स्कोर किसने बनाया? ये तो अभी आपने देखा कि आईपीएल इतिहास का जो सबसे बड़ा स्कोर भाई एक ने बनाया था, फिर इन्होंने ब्रेक कर दिया। जैसे कि अगर हम बात करें तो इस समय इन्होंने फिर से खड़ा कर दिया है 287 रन का। पहले 277 का था, अब इन्होंने तोड़ ताड़ के दो सौ सत्तासी। अपने आप में बहुत बड़ा स्कोर है, ठीक है, याद रखिएगा ये अपने आप में बहुत बड़ा है तो स्कोर, तो B is the right option. Question number आपका है पंद्रहवां, जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अगर हम जम्मू कश्मीर के बारे में बात करें, जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, तो ये पहले दोनों एक था, जी हाँ, और 31 अक्टूबर 2019 को अलग हुआ। अलग होने के बाद जम्मू कश्मीर की कैपिटल हो गई श्रीनगर और लद्दाख की कैपिटल हो गई लेह। और अगर हम यहाँ पे चर्चा करें कि भाई कौन है, तो ये यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, जी, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा जस्टिस मोहम्मद यूसुफ वानी। तो ये आपका आंसर हो जाएगा A is the right option. ये आपका जो है होमवर्क का क्वेश्चन है, कौन सा खाड़ी देश पहली बार मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लेगा? ठीक है, ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो इसको जरा जवाब दीजिएगा, कौन आपका भाग लेगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, लगातार बने रहिए इसी तरीके से, ठीक है। और तब तक के लिए मुझे यानी अनंत भारत को दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।